है अगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरे चैनल अभी तक लाइक चैनल को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें सो जैसा है कि लांस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि किस तरह के से studio 5000 में हम लोग प्रोग्रामिंग करते हैं अलगलाइं सेक्षसंट के बारे मैं मैंने बताया है तो उसी सीरीज में आगे जैज मैं बताने वाल आपको यह बताने वाला हूं कि हम Studio 5000 में one-shot rising, one-shot following instruction कैसे use करते हैं उसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूं उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा उसके लिए आपको simple आपको एक instruction यूज करना पड़ेगा और उससे पहले अगर आपने अभी तक software install नहीं किया तो software download करके install कर सकते हैं आप directly hardware पर भी implement कर सकते हैं और आप चाहते हैं इसको implement करना software पर यान इमिलेट करना simulate करना तो आप वह भी कर सकते हैं तो सबसे पहले आप देख रहे होंगे screen पर कि यहां पर देखें bit instruction plate में bit में आप यहां पर देख पा रहे हैं कुछ instruction available है जैसे कि यहां पर दिया हुए one sort instruction and OSR instruction one sort rising यह दौनों यह की instruction है आप अपने तरीके से आप यूज कर सकते हैं जैसे की requirement रहती है पर उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि इनका purpose क्या होता है one sort का purpose यह होता है कि कोई भी जब pulse rise करती है पर जाएशिक बता क्या मतलब यह होता है कि जो पूह पर थी करती है जैसे जिदए कोई signal आता है दन चला जाता है या या One-Sort Rising instruction यूज़ करते हैं तो मैं दोनों instruction के बारे बताऊंगा तो अगर मैं यहां पर awareness instruction ले रहा हूं तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा एक input का address लेना पड़ेगा तो आप controller tag में पहले एक input address रफाइंड कर लिए तो जैसे कि मैंने यहां से अभी एक input address ले लिया, आप इसको capital में, क्योंकि tag generally हम capital में ही use करते हैं, जैसे कि कोई भी doubt न रह जाए, इसलिए मैंने input 0 ले लिया, और यह जो मैं ले रहा हूँ, यह भी LIS रहेगा, और यहां से local 3i पर जैसा कि मैंने पहले बताया था, मैंने यहा से 0 number input ले लिया, इसी तरीके से अब यहां पर ONS पर जाएंगे, और direct आप input का address आप दे दीजे, जब भी यह input जब भी प्रैस होगा, यानि signal आएगा, तो आप one shot pulse को लेना चाहते हैं, detect को होना चाहते हैं, तो उसके लिए आप क्या करिए, आगे आपको यहां पर, एक example के आप एक output ले सकते हैं, बट क्योंकि pulse इतनी जल्दी आती है, इतनी कम time के लिए रहती है, तो आप output में इसको simply देख नहीं पाएंगे, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, आप एक counter ले सकते हैं, तो जैसे मैंने यहां से counter ले लिया, तो counter count कर लेगा उस pulse को, तो यहां आपर मैं क्या करूंगा, एक मुझे counter का tag भी बनाना पड़ेगा, तो जैसे मैंने यहां से counter का tag यहां से बना लिया, और यह बेसी ही रहेगा, और यहां से आप इसको define कर सकते हैं, counter data, और यहां पर double click करके आप counter जो tag लिया है, वो ले सकते हैं, इस तरुके से आप ले सकते ह अगर आप चाहते हैं, counter की जगे latch instruction लगाना, तो आप वो भी लगा सकते हैं, it is up to you, कि आपको कैसे use करना है, तो मैं example के लिए इसको एक बार डाउनलोड करके आपको दिखा देता हूं, और बताऊंगा भी कि मैंने counter क्यों use किया है, उसके पीछे region क्या है, वेकर one sort pulse इतने क क्या किया, counter लिया है, जिसे कि वो pulse मेरे को क्या हो, visual हो सके मेरे लिए, मैं देख पाऊंस को, और count भी कर सके, तो जैसे कि example के लिए अगर यहां से बात करते हैं, तो जैसे मैंने यहां से force on किया, और मेरे को force enable करना पड़ेगा, यहां से मैंने enable किया, then जैसे ही मैं release करूंग तो आप देखेंगे यहां से, जो भी pulse आई है, उसको देखें, यहां से count हो रहा है, यानि आप देख पा रहे हैं, यहां से pulses count हो रही है, right, तो one sort, यह हमारे पास एक है injection, इसी तरीके से अगर मैंने counter नहीं लिया होता, जैसे मैं counter हटा देता हूं, simple एक output अगर यहां use करता ह पड़ेगा, तो वो simple मैं यहां से एक output का tag बना लेता हूं, तो आपको यह भी clear हो जाएगा कि किस तरीके से, मैंने क्यों counter यूज किया था और output क्यों use नहीं लिया था, यहां पर देखेंगे आप जो भी आउट